हेलो स्टूडेंट्स, तो organic chemistry के चैप्टर Haloalkanes और Haloarenes में हम दूसरी वीडियो आज लेकर आ चुके हैं, जिसमें हम आज पढ़ेंगे methods of preparation of haloalkanes. किन किन तरीकों से, किन किन मेथड से Haloalkanes बनाई जा सकती है, आज हम उन उन मेथड्स का डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो स्टूडेंट्स मैं आपको बता दूं, methods of preparation of haloalkanes के लिए दो वीडियोस बनेंगे हमारे पास। एक तो आज वाली वीडियो जो मैं बना रहा हूं, क्योंकि एक वीडियो में तो मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन को कंप्लीट करना मुश्किल ही होगा, हम नहीं कर पाएंगे कंप्लीट, फिर लंबी वीडियो हो जाएगी, बच्चों को इंटरेस्टेड नहीं लगती हैं ऐसी वीडियोस। ठीक है, तो आज हम Haloalkanes प्रिपेयर करने जा रहे हैं। तो चलिए, मैं हूं tarsemjatain और आप देख रहे हैं प्यारा सा channel Jatain classes. Let's start. तो सबसे पहला जो मेथड है आज हमारे पास Haloalkanes प्रिपेयर करने का, वो है from alcohols. From alcohols, alcohol से हम क्या प्रिपेयर करेंगे? Haloalkanes प्रिपेयर करेंगे बच्चों। ठीक है, अल्कोहल से आपको समझना है भाई ध्यान से। ऑर्गेनिक की मैंने आपसे गारंटी ले रखी है, ऑर्गेनिक आपके लिए मैं बहुत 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 आसान बना देने वाला हूं यहां पर। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं अल्कोहल से प्रिपेयरमेंट। तो मैं एक बार जनरली यहां पर कोई अल्कोहल ले लेता हूं, R O H, R O H, ठीक है। यदि आप इस आर ओ एच में एच सी एल डाल देते हो जिंक क्लोराइड के साथ, यदि इस आर ओ एच में आप पी सी एल थ्री डाल देते हो, यदि इस आर ओ एच में आप पी सी एल फाइव डाल देते हो, यदि इस आर ओ एच में आप S O C L two डाल देते हो, तो जो प्रोडक्ट आपके पास बनेगा वो बनेगा आर सी एल। समझ जाएं इस बात को। इन सभी रिएजेंट्स का जो काम है वो क्या काम है? OH हटाना, OH हटाना, Cl लगाना। इन सब का क्या काम है बेटा? OH हटाना, Cl लगाना। तो जैसे मैं जनरली रिएक्शन दूं आपको, पेपर में आ गया C H three C H two O H plus H C L zinc chloride, तो बताइए क्या प्रोडक्ट बनेगा। तो आपको क्या करना है बेटा, OH हटा देंगे, यहां से पानी चला जाएगा, OH और H मिलकर पानी बना लेंगे, Cl यहां पर लग जाएगी, तो क्या बन जाएगा C H three C H two C L. Paper में आ गया आपके पास कि बताइए क्या प्रोडक्ट बनेगा, C H two O H plus P C L three plus P C L three, बताइए क्या प्रोडक्ट आएगा। ये ध्यान रखने है भाई, स्टार लगा लीजिए कहीं पर अपनी नोटबुक में, ऐसे कर लीजिए कहीं पर इस तरह से। मैं आपको जनरली जो और टीचर्स पढ़ाते हैं मैं ऐसे नहीं पढ़ाऊंगा आपको organic chemistry, मैं मेरे तरीके से organic chemistry आपको आज पढ़ाने वाला हूं, मजा आने वाला भाई आज आपको। ठीक है, बिल्कुल कहीं पर लिख लीजिए H C L Z N C L two PCl3, PCl5, SOCl2, इन सब का क्या काम है? OH हटाना, Cl लगाना, OH हटाना, Cl लगाना। गॉट इट? तो यहां से OH हट जाएगी, अब उसकी जगह क्या लग जाएगी? Cl लग जाएगी। क्या लग जाएगी बेटा? Cl। तो क्या बन जाएगा यहां पर? CH2O, सॉरी हाँ Cl लग जाएगी, CH2Cl प्रोडक्ट आ जाएगा। कोई दिक्कत तो नहीं है। मान लीजिए पेपर में कहीं पर आ गया CH3 CH CH3 OH plus PCl3, find the product, बताइए क्या प्रोडक्ट बनेगा। तो भाई PCl3 दिखते ही दिमाग की बत्तियां आपकी जल जानी चाहिए। क्या दिखते ही? PCl3 दिखते ही। तो जैसे ही आपको PCl3 दिखेगा तो आप क्या बोलोगे, सर ये तो OH हटाएगा Cl लगाएगा। अरे भाई OH को हटा दीजिए और किसको लगा दीजिए? Cl को। क्या लगा दीजिए? Cl को लगा दीजिए, ठीक है। तो अब हम एक एक करके इन मेथड्स को पढ़ लेते हैं। पहले HCl, ZnCl2, PCl3, PCl5, SOCl2 के साथ अलग अलग तरीके से रिएक्शन पढ़ लेते हैं। तो पहले तो मैं आपको करवाऊंगा जनरल रिएक्शन, जैसे ये सब करवाई है हर मेथड में, चार है ना ये देखो, चार रिएजेंट डालेंगे, अल्कोहल में चार रिएजेंट डालेंगे। फिर मैं उनका करवाऊंगा मैकेनिज्म आपको। मैकेनिज्म प्योरली कंपटीशन वाले बच्चों के लिए रहेगा, मैं आपको बता दूं, लेकिन जो मैकेनिज्म आपके सिलेबस में होगा, बोर्ड के सिलेबस में, मैं उनको स्पेशली मेंशन कर दूंगा that this mechanism is included in board syllabus as well. Okay, तो चलते हैं बारी बारी एक एक करके इन रिएक्शंस की तरफ। Let's proceed. तो चलिए स्टूडेंट्स प्रोसीड करते हैं। अल्कोहल्स में सबसे पहला हमारे पास HCl ZnCl2 के साथ बनाएंगे, ठीक है। तो मैं यहां पर जनरल एक अल्कोहल ले रहा हूं, CH3 CH2OH, इसमें मैंने डाल दिया HCl ZnCl2, ठीक है। ये कैटलिस्ट डाला हमने Zn क्लोराइड, जिंक क्लोराइड क्या है यहां पर? कैटलिस्ट है ZnCl2। ये प्राइमरी अल्कोहल है बेटा, जिस कार्बन पे OH लगा हुआ वो एक कार्बन से लगी हुई है, तो primary alcohol. CH3 CH CH3OH plus HCl again ZnCl2। यहां पर ले लेता हूं, ये कौन सी अल्कोहल है? Secondary alcohol. Then tertiary alcohol ले लेते हैं हम, CH3 C CH3 CH3 OH plus HCl that is, ठीक। तो सबसे पहले तो HCl के साथ जो रिएक्टिविटी ऑर्डर है वो कौन सी अल्कोहल सबसे फास्ट रिएक्ट करेगी, हम ये समझ लेते हैं। तो यदि मैं अल्कोहल की रिएक्टिविटी की बात करूं, अल्कोहल की, तो जो सबसे ज्यादा रिएक्टिव अल्कोहल होती है वो टर्सरी अल्कोहल सबसे ज्यादा रिएक्टिव होती है as compare to secondary and as compare to primary alcohol. तो ये रिएक्टिविटी ऑर्डर आ गया। तो इसलिए जब हम ये प्रोसेस करवाते हैं टर्सरी अल्कोहल के केस में आपको जिंक क्लोराइड कैटलिस्ट डालने की जरूरत ही नहीं पड़ती। No need to add zinc chloride, आपको जिंक क्लोराइड डालने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी किसी भी तरह का कैटलिस्ट, डायरेक्ट प्रोडक्ट मिल जाएगा आपको। देखो क्या यहां से रिलीज हो जाएगा पानी बेटा, क्या बाहर निकल जाएगा यहां से? पानी, वाटर मॉलिक्यूल यहां से क्या हो जाएगा? रिलीज। तो बताइए क्या प्रोडक्ट बन जाएगा? Cl यहां पर लग जाएगा, तो टर्सरी अल्कोहल सबसे फास्ट रिएक्ट करेगी, पानी को क्या कर देंगी वो बाहर, यहां Cl लग जाएगा और पानी क्या हो जाएगा? बाहर। सबसे फास्टेस्ट रिएक्शन होगी ये, सबसे ज्यादा फास्ट। ना आपको गर्म करने की जरूरत, ना आपको कैटलिस्ट डालने की जरूरत है। गॉट इट, समझ गए हैं। सेकेंडरी अल्कोहल में जैसे ही आप कैटलिस्ट डालोगे तो रिएक्शन एकदम से हो जाएगी, ठीक है। तो यहां से भी क्या रिलीज होगा? पानी बेटा, वाटर रिलीज होगा। तो क्या बन जाएगा? इस CH की जगह ये Cl लग जाएगा, तो बन जाएगा CH3 CH CH3 और Cl। देखिए इस CH की जगह CH3 CH CH3 CH3 CH CH3, इस OH की जगह क्या लग गया? Cl, प्लस में क्या रिलीज हो जाएगा? पानी। क्योंकि प्राइमरी अल्कोहल सबसे लीस्ट रिएक्टिव होती है तो इसलिए ये एसिड के साथ रिएक्ट सबसे कम करेगी, और जिंक क्लोराइड के डालने के बाद आपको थोड़ा सा हीट भी करना पड़ेगा, इसको गर्म भी करना पड़ेगा। तो गर्म करने के बाद ये रिएक्ट करेंगे तो यहां से क्या रिलीज हो जाएगा? पानी। तो प्रोडक्ट बन जाएगा आपके पास C H three C H two C L, plus में क्या रिलीज हो जाएगा? वाटर। कोई दिक्कत नहीं है, टर्सरी अल्कोहल सबसे फास्ट रिएक्ट करेंगे H C L Z N C L two के साथ। अब रीजन है कि क्यों ये ऑर्डर जो आया हमारे पास, क्यों आया। मैं आपके हर क्वेश्चन का जवाब देकर आगे चलूंगा, किसी भी चीज को पेंडिंग नहीं छोड़ेंगे, डाउट के साथ आगे वाली वीडियो में नहीं जाएंगे हम, ठीक है। क्लियर है बिल्कुल? क्यों ऐसा है, टर्सरी अल्कोहल ज्यादा रिएक्टिव क्यों है? तो उसके लिए आपको यह समझना पड़ेगा कि ऑक्सीजन के ऊपर लोन पेयर होता है। क्या होता है बेटा? लोन पेयर, इलेक्ट्रॉनों का लोन पेयर होता है ऑक्सीजन पे, और वो यहां से जो हाइड्रोजन H प्लस निकलेगी, H plus H plus H plus, उसके ऊपर अटैक करके पानी बनाएगी। देखो इस पे अटैक करेंगी, इस पे अटैक करेंगी, क्या बनाएंगी हमारे पास? पानी बनाएगी, ठीक है। क्या बनाएगी? पानी। तो जो जल्दी अटैक करेगा वही तो जल्दी रिएक्ट करेगा, जो जल्दी अटैक करेगा वही क्या करेगा? जल्दी से रिएक्ट करेगा, ठीक है। चलो भाई इसको मैं यहां पर छोड़ रहा हूं, एक बार मैकेनिज्म से समझाता हूं मैं आपको इसका, इस क्यों का आंसर मैकेनिज्म है। चलिए प्रोसीड करते हैं मैकेनिज्म की तरफ, ठीक है, लेट्स प्रोसीड। चलिए भाई जल्दी से कर लेते हैं एक बार। मैं ले लेता हूं टर्सरी अल्कोहल का एग्जांपल यहां पर, C C H three C H three C H three O H, यहां पर एच सी एल डाल रखा था, एच सी एल क्या देगा आपको? H प्लस। अब ऑक्सीजन के ऊपर लोन पेयर है, लोन पेयर इस पे क्या करेंगे? अटैक। क्यों करेंगे बेटा जल्दी से अटैक? क्योंकि सी एच थ्री का इंडक्टिव इफेक्ट लग रहा है, प्लस आई इफेक्ट भाई, प्लस आई इफेक्ट। यहां पर भी सी एच थ्री का प्लस आई इफेक्ट लग रहा है, यहां पर भी सी एच थ्री का प्लस आई इफेक्ट लग रहा है। तो ये ज्यादा इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, ज्यादा इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन के ऊपर आएंगे तो ऑक्सीजन के ऊपर तो इलेक्ट्रॉनों की संख्या बढ़ जाएगी, इलेक्ट्रॉनों की एक्सेस हो जाएगा। ऑक्सीजन पे जैसे ही बहुत ज्यादा इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे तो वो पटक देगी अपने इलेक्ट्रॉनों को H प्लस पे। तो देखिए फिर क्या बन जाएगा यहां पर, C H three C C H three C H three O H two, देखो ओ एच एच, तो क्या बन गया ओ एच टू, और ऑक्सीजन में कौन सा चार्ज आ जाएगा, positive charge. Oxygen being an electronegative element, और इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट पे पॉजिटिव चार्ज OrganicChemistry में सबसे बुरी बात होती है। ये सबसे बुरी बात हो गई, ऑक्सीजन मुंह चढ़ा के बैठे हुए रहे, मेरा मैं इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट, मेरे पे पॉजिटिव चार्ज, तो इस बॉन्ड को बेटा तोड़ना पड़ेगा आपको, इस बॉन्ड को क्या करना पड़ेगा, तोड़ना पड़ेगा। तो बोलिए यहां से क्या रिलीज हो जाएगा, पानी, वाटर। तो क्या बन जाएगा आपके पास, C H three C C H three C H three positive, tertiary carbocation बन रहा है बेटा। क्या बन रहा है, टर्सरी कार्बोकैटायन। और टर्सरी कार्बोकैटायन क्योंकि सबसे ज्यादा स्टेबल होता है तो इसलिए टर्सरी अल्कोहल सबसे ज्यादा रिएक्ट करती है, ठीक है। सेकेंडरी अल्कोहल लूं मैं यहां पर C H three C H C H three O H plus H plus, तो यहां से पानी बाहर हो जाएगा। तो कौन सा कार्बोकैटायन बना यहां पर, C H C H three positive, secondary carbocation बेटा। कौन सा कार्बोकैटायन बना, सेकेंडरी कार्बोकैटायन। बताइए कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी ऑर्डर क्या होता है, टर्सरी ज्यादा स्टेबल होता है secondary as compare to primary. So being a tertiary carbocation, being a stablest carbocation, tertiary alcohol सबसे ज्यादा फास्ट रिएक्ट करेंगी as compare to secondary and as compare to primary. तो कोई डाउट नहीं होना चाहिए अब आपको कि टर्सरी अल्कोहल फास्ट रिएक्ट क्यों करती है as compare to secondary and as compare to primary. I hope आपको क्लियर है। तो चलिए बेटा नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। तो क्वेश्चन अब आता है कि सर आपने तो HCl HCl के साथ रिएक्शन करवाई है, तो क्या HI, HBr, HF react नहीं करेंगे क्या? बिल्कुल करेंगे भाई, HI भी रिएक्ट करेगा, HBr भी रिएक्ट करेगा, HF भी रिएक्ट करेगा, लेकिन उनका रिएक्टिविटी का ऑर्डर क्या रहेगा? ये तो अल्कोहल है, ये हेलोजन एसिड है हमारे पास, तो कौन जल्दी रिएक्ट करेगा? तो बोलिए जो यहां से जल्दी टूटेगा बीच से वही तो जल्दी रिएक्ट करेगा ना। तो सबसे जल्दी कौन ब्रेक होता है? एच आई, स्ट्रॉन्ग एसिड सबसे एच आई होता है, ठीक, कौन होता है? एच आई। तो एच रिएक्टिविटी ऑर्डर आ जाएगा, एच आई सबसे जल्दी रिएक्ट करेगा as compare to H B R, as compare to H C L, as compare to H F. तो ये क्वेश्चंस मैं आपको करवा रहा हूं। अल्कोहल की बात करें तो टर्सरी अल्कोहल सबसे ज्यादा रिएक्ट करेगी as compare to secondary, as compare to primary. Halogen acid की यदि बात करें तो हाइड्रोजन आयोडाइड सबसे जल्दी रिएक्ट करेगा हाइड्रोजन ब्रोमाइड, हाइड्रोजन क्लोराइड और एचएफ के कंपैरिजन में। आई होप अब आपको क्लियर है बेटा, अच्छी तरह से क्लियर है, ठीक है। चलते हैं आगे इसी पॉइंट के अंदर। अभी अभी मैंने लिखा कि जो प्राइमरी अल्कोहल होती है वो HCl के साथ तब रिएक्ट करती है जब आपके पास कैटलिस्ट होता है जिंक क्लोराइड। तो जब आप HCl और ZnCl2 डालते हो as a catalyst, zinc chloride होना चाहिए और HCl ZnCl2, तो ये वाला जो प्रोसेस कहलाता है ये कहलाता है ग्रूव्स प्रोसेस।
कौन सा प्रोसेस कहलाएगा बेटा? ग्रूज प्रोसेस। तो ग्रूज प्रोसेस क्या है आपके पास कि प्राइमरी और सेकेंडरी अल्कोहल HXZnCl2 के साथ रिएक्ट करके अल्काइल हैलाइड बना लेती हैं। किसके साथ रिएक्ट करके? HXZnCl2 के साथ रिएक्ट करके। This process is known as Grubbs process. I hope अब आपको क्लियर है। पहला method of preparation of alkyl halide किससे? फ्रॉम अल्कोहल से, हैलोजन एसिड के साथ रिएक्शन करके। कौन सी अल्कोहल सबसे ज्यादा रिएक्टिव होगी, कौन सी अल्कोहल कम रिएक्टिव होगी, कौन सा हैलोजन एसिड ज्यादा रिएक्टिव होगा, HCl, HBr, HI और HF। बढ़ते हैं नेक्स्ट रिएक्शन की तरफ। तो चलिए स्टूडेंट नेक्स्ट मेथड पे बढ़ते हैं। अल्कोहल से ही बना रहे हैं, लेकिन अल्कोहल की रिएक्शन किसके साथ करवाएंगे? PCl5 के साथ। तो मैं जनरल रिएक्शन यदि यहां पर लिखूं ROH प्लस में क्या लिखा जाएगा? PCl5। तो PCl5 का काम क्या था बेटा? OH हटाना, Cl लगाना। तो क्या बन जाएगा आपके पास? RCl बन जाएगा। OH की जगह क्या लग जाएगा? Cl। प्लस में बनेगा यहां पर POCl3, प्लस में बनेगा HCl। कई बार ये साइड प्रोडक्ट भी पूछ लेते हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में, तो आपको याद रखने POCl3 बनेगा, प्लस में क्या बनेगा? HCl। तो चलिए कुछ रिएक्शन करके दिखा देता हूं यहां पर। CH3CH2OH प्लस PCl5, बताइए क्या बनेगा? OH हटेगी सर, Cl लगेगी, कोई दिक्कत नहीं है। CH3CH2Cl, ठीक, प्लस में क्या बन जाएगा? POCl3, प्लस में क्या रिलीज हो जाएगा? HCl। एनी डाउट? नहीं सर, नहीं सर। CH3CH CH3OH प्लस PCl5, बताइए क्या प्रोडक्ट आएगा? सर OH हटेगी, Cl लगेगी, कोई दिक्कत नहीं है बेटा, बिल्कुल भी कोई दिक्कत नहीं है। CH CH3 OH की जगह पे क्या आ जाएगा आपके पास? Cl आ जाएगा, प्लस में ये साइड प्रोडक्ट एज इट इज रहेंगे, ठीक। बता दीजिए भाई जल्दी से, बेंजीन CH2 CH, हाँ CH3 CH3, यहां पर क्या लगा दिया मैंने? OH। बताइए PCl5 डालेंगे तो क्या क्या बनेगा? इस OH की जगह आंख बंद करके क्या लगा देना है आपको बेटा? Cl लगा देना है। बहुत ही आसान बना देंगे आपके लिए OrganicChemistry को। OH की जगह क्या लग जाएगा? Cl। तो ये था PCl5 के साथ जब अल्कोहल रिएक्ट करती है तो ये ये प्रोडक्ट बनते हैं। तो चलिए इनमें से किसी एक रिएक्शन का मैकेनिज्म चेक कर लेते हैं। मैं इस वाली रिएक्शन का, इस वाली रिएक्शन का मैकेनिज्म आपको करके दे रहा हूं। फिर बोल रहा हूं मैं, मैकेनिज्म ये वाला बोर्ड के अंदर नहीं है, जो competitive exam point of view से मेरी वीडियोस देख रहे हैं वो मैकेनिज्म जरूर करें बच्चे। Let's proceed to mechanism. तो चलिए स्टूडेंट्स बढ़ते हैं मैकेनिज्म की तरफ। इस रिएक्शन का मैकेनिज्म हम देख लेते हैं क्या होने वाला है, ठीक है। चलिए इस अल्कोहल में उठा लेता हूं as it is CH3 CH2 OH। ऑक्सीजन में क्या होता है? Lone pair. अच्छा PCl5 को देखें तो क्या होगा? P Cl Cl then Cl then Cl, तीन और एक चार और एक क्या आ गए हैं? पांच। बताइए ये जो पांचों क्लोरीन है ये फास्फोरस से ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है या नहीं है? बिल्कुल है, ये ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है। फास्फोरस इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ खींचेंगी तो फास्फोरस पे इलेक्ट्रॉनों की कमी हो जाएगी। क्या हो जाएगी? कमी। जैसे फास्फोरस पे इलेक्ट्रॉनों की कमी होगी क्लोरीन के खींचने से, तो ऑक्सीजन का लोन पेयर फास्फोरस पे क्या कर देगा बेटा? अटैक कर देगा। क्या कर देगा? अटैक। अब फास्फोरस के कितने बॉन्ड बनने लग जाएंगे देखिए, एक दो तीन चार पांच, और ये छठा बॉन्ड यहां से आ रहा है, तो ऐसा नहीं लग रहा कि Cl नेगेटिव भी बाहर चला जाएगा। जैसे ही OH इस पे अटैक करेगा तो यहां से एक Cl कहां चला जाएगा? बाहर। लेट्स फाइंड कि क्या होने वाला है अब आगे, चलिए देखते हैं। तो क्या होगा, CH3 as it is, CH2 as it is, oxygen ने अपने लोन पेयर देकर फास्फोरस के साथ बॉन्ड बना लिया, फास्फोरस के साथ। अब फास्फोरस पे कितनी क्लोरीन बच गई है? चार क्लोरीन, एक दो तीन चार, ठीक। Cl नेगेटिव क्या चला गया है? बाहर चला गया है, क्योंकि Cl नेगेटिव बाहर चला गया, क्लोरीन बाहर चली गई है। हाइड्रोजन भी जुड़ी हुई है ऑक्सीजन के साथ, जुड़ी हुई है बिल्कुल, लेकिन क्योंकि ऑक्सीजन ने इलेक्ट्रॉन दिए हैं तो ऑक्सीजन पे कौन सा चार्ज आ जाएगा? Positive charge. अभी अभी मैंने बोला ऑक्सीजन इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है और इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट पे पॉजिटिव चार्ज बहुत ही गलत बात है। तो इसको अब कोई ना कोई बॉन्ड यहां पर तुड़वाना पड़ेगा, कोई ना कोई बॉन्ड तो यहां पर तुड़वाना पड़ेगा इस ऑक्सीजन को। तो आप कौन सा बॉन्ड तुड़वाना पसंद करेंगे? अब आप वो देख लीजिए कि कौन सा बॉन्ड ऑक्सीजन, ये तो बॉन्ड तोड़ेगी नहीं क्योंकि ये तो अभी अभी बना है, या तो ये बॉन्ड टूटेगा या फिर ये वाला बॉन्ड टूटेगा, या तो C H three C H two वाला बॉन्ड टूटेगा बेटा यहां पर, या हमारे पास कौन सा बॉन्ड टूटने वाला है, हाइड्रोजन वाला बॉन्ड ब्रेक होने वाला है, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं। तो हम यहां से ये वाला बॉन्ड ब्रेक कर रहे हैं, ये वाला बॉन्ड ब्रेक करेंगे। तो चलते हैं क्या बनेगा। जैसे ये बॉन्ड ब्रेक होगा तो क्या बनेगा, P, चार क्लोरीन है, एक दो तीन चार, गॉट इट। और यहां पर क्या लग जाएगा, P O H, देखिए ओ एच, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है यहां पर। C H three C H two पे कौन सा चार्ज आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज। जैसे ही इलेक्ट्रॉन जाएगा तो इस पे पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, और जैसे इस पे पॉजिटिव चार्ज आएगा तो इस पे कौन अटैक कर देगा, Cl नेगेटिव। देखो ये अटैक कर देगा Cl नेगेटिव, ठीक है, समझ पा रहे हो ना, क्योंकि इसका एक बॉन्ड कम नहीं हो जाएगा ये वाला बॉन्ड, तो Cl नेगेटिव इस पे अटैक कर देगा। तो यहां पर साथ में क्या बन जाएगा हमारे पास, बन जाएगा C H three C H two C L. बोलिए एक प्रोडक्ट तो बन गया हमारा, ये वाला प्रोडक्ट तो हमारा बन गया है, ठीक है। अब क्या होगा यहां पर देखिए, जो ऑक्सीजन का लोन पेयर है, ऑक्सीजन का लोन पेयर ये फास्फोरस के साथ बॉन्डिंग बनाएगा, क्योंकि फास्फोरस के पास वैकेंट ऑर्बिटल होते हैं तो बॉन्डिंग बढ़ा सकता है। जैसे ही फास्फोरस के छठा बॉन्ड बनेगा तो ये क्लोरीन यहां से क्या हो जाएगी, बाहर हो जाएगी। तो चलिए देखते हैं क्या बनेगा हमारे पास। Again H O double bond P C L C L C L, और ऑक्सीजन पे कौन सा चार्ज आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज फिर से आ जाएगा भाई। ऑक्सीजन पे कौन सा चार्ज आ जाएगा, फिर से पॉजिटिव चार्ज। तो फिर से ये जो Cl नेगेटिव यहां से निकला है, Cl नेगेटिव, अब की बार वो हाइड्रोजन पे अटैक करेगा और इस बॉन्ड को तुड़वा देगा ऑक्सीजन की तरफ, और ऑक्सीजन का जो पॉजिटिव चार्ज है वो क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। तो बताइए अब की बार क्या बनेगा, तो यहां से एच चली गई तो क्या बन गया ये बताइए क्या बन गया, POCl3, POCl3, Cl negative और एच मिलकर क्या बना लेंगे, HCl। So as you can see सारे के सारे प्रोडक्ट हमारे पास बन चुके हैं। अल्काइल हैलाइड बन चुका है हमारे पास, POCl3 बन चुका है, यहां पर POCl3, और क्या बन चुका है, HCl acid. तो ये हमारे पास मैकेनिज्म कि जब अल्कोहल PCl5 के साथ रिएक्ट करती हैं तो वो how do they react, वो बिहेव कैसे करेंगी। मैंने जनरल रिएक्शन बता दी board exam point of view से शुरू में, अब मैकेनिज्म बता दिया competitive exam point of view से। तो have a look, take a screenshot. बढ़ते हैं PCl3 के साथ कैसे रिएक्ट करेंगे, लेट्स प्रोसीड। तो चलिए स्टूडेंट्स बढ़ते हैं PCl3 के साथ रिएक्शन में। तो पहले तो मैं जनरलाइज रिएक्शन लिख देता हूं एक बार समझाने के लिए आपको, ठीक है, एक बार समझाने के लिए जनरल रिएक्शन लिख देता हूं। तो यहां पर लिखते हैं ROH plus PCl3 बेटा, तो क्या बन जाएगा, RCl बनेगा, RCl प्लस में क्या बनेगा, H3PO3 बनेगा। क्या बनने वाला है भाई, H3PO3 बनने वाला है। तो देखिए तीन हाइड्रोजन आई है, लेकिन यहां पर तो एक ही हाइड्रोजन है, तो इसका मतलब इसके तीन मॉलिक्यूल लेने पड़ेंगे हमें। बैलेंस तो करेंगे ना, तीन यहां पर बनेंगे, अब बैलेंस है, तीन ऑक्सीजन है, तीन ऑक्सीजन है, तो हाइड्रोजन तीन तीन, Cl3 Cl3, ठीक है, अच्छी बात है। तो चलिए जनरल एग्जांपल ले लेते हैं, CH3 CH2OH plus PCl3, तीन मॉलिक्यूल लेने पड़ेंगे इसके, तो OH हटेगा Cl लगेगा, OH हटेगा Cl लगेगा, तो बन जाएगा CH3 CH2Cl plus H3PO3 बेटा, ठीक है, फॉस्फोरस एसिड हमारे पास साथ में बन जाएगा। ओके, गॉट इट। तो चलिए CH3 CH CH3OH plus PCl3, बताइए तीन मॉलिक्यूल लेंगे तो क्या बन जाएगा आपके पास, तीन मॉलिक्यूल बन जाएंगे। इस OH की जगह बस Cl लगा देंगे आप, CH3 CH CH3, यहां पर क्या आ गया Cl प्लस में क्या बन जाएगा H3PO3 phosphorus acid. तो ये तो थी जनरलाइज्ड रिएक्शन हमारे पास। OH हटाकर Cl लगाने का काम है किसका, Cl का, प्लस में क्या रिलीज होगा भाई, H3PO3 रिलीज होगा। ये याद रखना आपको बहुत ही मैंडेटरी है, जरूरी है, पूछ लेते हैं कंपटीशन के एग्जाम्स में कई बार। बोर्ड के बच्चे आप डायरेक्ट याद करें यही रिएक्शन एज इट इज। चलिए मैकेनिज्म पढ़ लेते हैं, इस रिएक्शन का मैं मैकेनिज्म आपको करवा ला रहा हूं बीच वाली रिएक्शन का, ठीक है, तो अच्छी बात है भाई। चलिए मैकेनिज्म पे, तो यहां पर मैं जनरल रिएक्शन लिख देता हूं एक बार, CH3 CH2OH plus PCl3 goes to क्या बनेगा, CH3 CH2Cl plus H3PO3, तीन मॉलिक्यूल इसके बनेंगे हमारे पास, तीन मॉलिक्यूल इसके बनने वाले हैं हमारे पास। चलिए प्रोसीड करते हैं मैकेनिज्म की तरफ। तो चलिए let's proceed to its mechanism. Mechanism तो आप खुद से सोचो क्या हो सकता है भाई। C H three C H two आपके पास ओ एच है और ऑक्सीजन पे लोन पेयर है और फास्फोरस पे क्लोरीन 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 लगी हुई है और फास्फोरस पे वैकेंट ऑर्बिटल होते हैं। मैं आपको बता दूं क्या होते हैं वैकेंट ऑर्बिटल। तो फास्फोरस अपनी बॉन्डिंग को बढ़ा सकता है, तो ऑक्सीजन ने फास्फोरस पे क्या कर दिया, अटैक कर दिया। तो मैं डायरेक्ट ही यहां से क्लोरीन को बाहर कर रहा हूं, डायरेक्ट मैं यहां से किसको बाहर कर रहा हूं, क्लोरीन को बाहर कर रहा हूं। चलिए लेट्स प्रोसीड। अब क्या हो जाएगा, C H three C H two O H आ गया, O H as it is, oxygen ने बॉन्ड बना लिया फास्फोरस के साथ, तो P C L C L आ गया यहां पर, और ऑक्सीजन पे कौन सा चार्ज आ गया है, पॉजिटिव। सी एल नेगेटिव यहां से रिलीज हो गया है, सी एल नेगेटिव क्या हो गया है, रिलीज। तो बताइए अब क्या करना है हमें, C H three C H two C L बनाना है, C H three C H two C L. तो सी एल कहां अटैक करेगा, इस कार्बन पे, क्योंकि ऑक्सीजन के पॉजिटिव चार्ज को क्या करना है हमें, खत्म, और ये बॉन्ड ऊपर की तरफ क्या हो जाएगा, शिफ्ट हो जाएगा कुछ इस तरह से। तो चलिए भाई चेक करिए क्या बन जाएगा आगे चलकर। तो बन जाएगा C H three C H two C L plus plus plus, P पे क्या आ गया हमारे पास, ओ एच और सी एल और सी एल लग गया, हमारा एक प्रोडक्ट तो बन गया है। Any problem, is there any problem? कोई प्रॉब्लम है भाई? एक प्रोडक्ट तो हमारे पास यहां पर बन ही गया है इसका, ठीक है, अभी तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए आपको। चले नेक्स्ट की तरफ। अब क्योंकि इसके बेटा तीन मॉलिक्यूल लिए हैं, अभी तक कितने मॉलिक्यूल यूज हुए हैं हमारे पास, एक मॉलिक्यूल। अब इसका दूसरा मॉलिक्यूल आएगा C H three C H two O H आएगा और इसको पकड़ेगा, देखिए इसको, इसको पकड़ेगा, इस पे क्या है, C L C L O H लगा हुआ है, ओके। फिर से ये लोन पेयर किस पे अटैक करेगा, फास्फोरस पे। फिर से कौन चला जाएगा बाहर, यहां पर क्लोरीन बाहर चला जाएगा। तो फिर से क्या बनेगा, मैं नीचे की तरफ दिखा रहा हूं आपको, C H three C H two O H, यहां पर पी सी एल तो चला गया, एक सी एल रह जाएगा और यहां पर क्या रह जाएगा, ओ एच। और इस ऑक्सीजन पे कौन सा चार्ज आ जाएगा, पॉजिटिव, क्योंकि इसने इलेक्ट्रॉन दिए। अब ये जो सी एल नेगेटिव निकलेगा यहां से बाहर, सी एल नेगेटिव, ये इस पे अटैक करेगा और ऑक्सीजन के पॉजिटिव चार्ज को क्या करेगा, खत्म। ऑक्सीजन के पॉजिटिव चार्ज को क्या करेगा बेटा, खत्म करेगा। तो बताइए क्या बन जाएगा यहां से, यहां से C H three C H two C L बन जाएगा, एक और मॉलिक्यूल, तो मैं यहां पर दो लिख दूंगा अब लगातार, दो, ठीक। प्लस में क्या बन जाएगा, P O H P O H C L, P O H P O H C L बन जाएगा अगेन। कोई प्रॉब्लम यहां तक? चलिए अच्छी बात है। तो इसके कितने मॉलिक्यूल यूज हो चुके हैं, अल्कोहल के दो मॉलिक्यूल यूज हो चुके हैं, एक दो। तीसरा मॉलिक्यूल फिर आएगा बेटा, कौन आएगा, तीसरा मॉलिक्यूल आएगा अल्कोहल का, तो C H three C H two O H, ये लोन पेयर कहां अटैक करेगा, यहां, क्लोरीन यहां से बाहर हो जाएगी। आगे का आप कर लोगे तो क्या बन जाएगा लास्ट में जाकर, P के ऊपर OH, O H, O H लग जाएगा। तो बताइए क्या बना, एच थ्री, देखो तीन हाइड्रोजन है ना, H three P O three, H three P O three, दो मॉलिक्यूल इसके बने, एक और बनेगा तो कितने मॉलिक्यूल बन जाएंगे अल्काइल हैलाइड के हमारे पास, तीन मॉलिक्यूल बन जाएंगे। तो इस तरह से मैकेनिज्म था पीसीएल थ्री के साथ रिएक्शन का, और पीसीएल फाइव वाला हमने पीछे किया है। चलिए हैव अ लुक और टेक अ स्क्रीनशॉट, बढ़ते हैं एसओसीएल टू के साथ रिएक्शन पे। तो चलिए स्टूडेंट्स बढ़ते हैं एसओसीएल टू के साथ रिएक्शन पे, ठीक है, चलिए बढ़ते हैं। तो जनरली मैं लिखूं आपके लिए तो बनेगा C H three C H two O H में यदि आप एसओसीएल टू डालते हो तो ओ एच हटेगी, सी एल लग जाएगी, तो क्या बन जाएगा C H three C H two C L, O H की जगह C L, S O two gas release हो जाएगी बच्चे, कौन सी गैस रिलीज हो जाएगी, एसओ टू। तो देखना भाई क्या बच गया है प्लस में रिलीज होना, तो प्लस में रिलीज होना हो गया हमारे पास एच सी एल, क्या है एच सी एल। तो देखिए यहां पर एसओ टू भी गैस होती है और एच सी एल भी क्या होता है गैस। तो जब आप एसओसीएल टू से अल्काइल हैलाइड बनाओगे अल्कोहल के अंदर डालकर, तो ये वाला सबसे बेस्ट मेथड होता है प्रिपरेशन का। क्या होता है ये वाला सबसे बेस्ट मेथड, सबसे अच्छा तरीका। क्यों? क्योंकि जब आप प्रोडक्ट बनाओगे ये दोनों तो गैस है, ये तो उड़ जाएंगे, तो आपके पास सिर्फ कौन बच, बच जाएगा, alkyl halide. But PCl three और पीसीएल फाइव में ऐसा नहीं था, वहां पर एच थ्री पी ओ थ्री बन रहा था, साथ में हमारे पास पीओसीएल थ्री बन रहा था, वो तो लिक्विड होते हैं, वो मिक्सचर के अंदर पड़े रहेंगे, उनको अलग करने में दिक्कत हो जाएगी। तो इसलिए एसओसीएल टू वाले को बेस्ट मेथड जाना जाता है अल्काइल हैलाइड को प्रिपेयर करने का। चलिए कुछ जनरल रिएक्शन और लिख लेता हूं मैं, C H three C H C H three O H. बेटा बताइए एसओसीएल टू डालेंगे तो क्या बनेगा? बेसिक मीडियम में रिएक्शन होती है, पिरिडीन एक बेस होता है, ऑर्गेनिक बेस होता है ये पिरिडीन, उसकी प्रेजेंस में ये रिएक्शन करवाते हैं हम, पिरिडीन को एज ए सॉल्वेंट यहाँ पर यूज करते हैं। तो OH हटेगी, यहाँ पर क्या लग जाएगा Cl, तो क्या बन जाएगा C H three C H C H three, क्या लग जाएगा यहाँ पर Cl लग जाएगा। साइड वाले प्रोडक्ट आप अपने आप लिख लेंगे। तो ये तो हुई जनरल रिएक्शन। चलिए प्रोसीड करते हैं इस रिएक्शन के मैकेनिज्म पे प्रोसीड करते हैं। Let's proceed to its mechanism. चलिए भाई अच्छी बात है, मैकेनिज्म पे प्रोसीड करते हैं। मैकेनिज्म हो तो जनरल रिएक्शन मैं ले रहा हूं मैकेनिज्म के लिए यहां पर C H three C H two O H plus S O C L two की स्ट्रक्चर मैं बता दूं आपको ऐसी होती है, एस ओ सी एल टू, यहां पर P Y stands for pyridine, product बनेगा C H three C H two C L plus S O two plus H C L. कोई डाउट नहीं है यहां तक, तो कोई डाउट नहीं है। चलिए मैकेनिज्म पे प्रोसीड करते हैं। तो C H three C H two O H पे क्या प्रेजेंट है, लोन पेयर प्रेजेंट है बच्चे, तो वो आएगा यहां पर S C L C L double bond O पे आएगा। किस पे आएगा, डबल बॉन्ड ओ पे। अब तो आप पक गए होगे ना मैकेनिज्म करते करते हुए, ये यहां अटैक करेगा, सी एल बेटा बाहर जा गया, यहां से भाग, तो क्या बन जाएगा बच्चा C H three C H two O, O पे क्या लगा हुआ है एच, और इसने बॉन्ड बना लिया S double bond O C L के साथ। इस पे कौन सा चार्ज आ गया बच्चा, पॉजिटिव चार्ज।
अब जो Cl नेगेटिव ये रिलीज हुआ, ये अपना खेल दिखाएगा, ये इस पे अटैक करेगा और ऑक्सीजन के पॉजिटिव चार्ज को क्या करेगा, खत्म सिंह करेगा, खत्म। ठीक, राहुल गांधी की एक वीडियो आती है ना, खत्म, वही खत्म भाई। क्या बन गया, Cl प्लस में क्या रिलीज हो जाएगा आपके पास, S डबल बॉन्ड O, यहां पर है OH, यहां पर है Cl, ठीक है। तो यहां पर जो लोन पेयर है वो वापिस सल्फर के साथ क्या बनाएगा, बॉन्ड बनाएगा, और यहां से क्लोरीन क्या हो जाएगी, बाहर हो जाएगी, ठीक है। वैसे जनरली तो ऐसे दिखाते हैं, SO ये आया, फिर ये बॉन्ड टूटा, फिर ये आया, फिर ये क्लोरीन। मैं डायरेक्ट करवा रहा हूं आपको, तो उसमें तो किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होनी चाहिए। तो बताइए, ये ऑक्सीजन के लोन पेयर यहां जाएंगे तो ये टूट जाएगा, तो क्या बन जाएगा आपके पास, S डबल बॉन्ड O, यहां पर हो जाएगा S डबल बॉन्ड O। देखो डबल बॉन्ड बन जाएगा ना, ये आगे आगे तो डबल बॉन्ड, और इस पे लगी हुई है H, और इस पे कौन सा चार्ज आ गया, पॉजिटिव, Cl नेगेटिव यहां से रिलीज हो गया है। तो Cl नेगेटिव अब किस पे अटैक करेगा, H पे, और ऑक्सीजन के पॉजिटिव चार्ज को क्या करेगा, खत्म। तो बताइए क्या क्या बन गया अब यहां पर, HCl बन गया, प्लस में क्या बन गई हमारे पास, SO2। चलिए ये भी प्रोडक्ट बन गया। और एल्काइल हैलाइड कहां पर बना था भाई, एल्काइल हैलाइड तो मैं भूल ही गया, ये रहा एल्काइल हैलाइड, यहां से देखो यहां से बना था, है ना। तो एल्काइल हैलाइड बन गया, SO2 बन गई, HCl, गैस है रफू चक्कर बाहर हो जाएगी, फुर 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 करती बाहर चली जाएंगी। इसलिए SOCl2 वाला जो मेथड है उसको बेस्ट मेथड माना जाता है अल्कोहल से प्रिपेयर करने का। तो आई होप अब आप कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है आपको। चलिए थोड़ा सा और नेक्स्ट प्रोसीड कर लेते हैं। तो चलिए स्टूडेंट्स एक थोड़ा सा डाउट और लेते हैं, छोटा सा डाउट जो बच्चों को रहते हैं कि सर आप अल्कोहल में PCl3 मिला रहे थे बार बार और CH3 CH2 Cl हंस हंस कर बना रहे थे, बिल्कुल हंस हंस कर बना रहे थे, कोई दिक्कत नहीं है। आप PBr3 और PI3 क्यों नहीं डालते? तो मैं आपको बता दूं कि जब आप PBr3 और PI3 डालेंगे, ये जो दो कंपाउंड होते हैं ये थोड़े से अनस्टेबल कंपाउंड होते हैं, तो इनको ये नहीं है कि लैब में आप पहले से बनाकर रख लोगे और बाद में यूज कर लोगे, नहीं, ये थोड़े से अनस्टेबल कंपाउंड होते हैं। इसलिए जब भी PBr3 और PI3 की रिएक्शन आपको करवानी हो तो आपको ये नहीं डालने पड़ते डायरेक्ट, आपको रेड फास्फोरस और क्लोरीन ये ब्रोमीन डालनी पड़ती है। क्या डालनी पड़ती है? रेड फास्फोरस और ब्रोमीन। ये आपस में मिलकर क्या बना लेती हैं? PBr3। मतलब आपको फ्रेशली प्रिपेयर्ड जुगाड़ चाहिए। यहां पर क्या चाहिए भाई? फ्रेशली प्रिपेयर्ड जुगाड़, ये ताजे ताजे बने हुए होने चाहिए। अब ताजे ताजे बने हुए होने चाहिए तो हम पता क्या करते हैं, जब अल्कोहल की रिएक्शन करवाते हैं ना तो उसमें डायरेक्ट ही रेड फास्फोरस और BR3 डाल देते, Br2 डाल देते हैं। ये ताजा ताजा PBr3 बना लेंगी और OH की जगह पर क्या लग जाएगा, यहां पर Br लग जाएगा, ठीक है, OH की जगह पर क्या लग जाएगा, Br। तो इसलिए हम डायरेक्ट यूज नहीं करते PI3 और PBr3, क्योंकि अनस्टेबल कंपाउंड होते हैं, आप बनाओगे तो टूट जाएंगे थोड़े टाइम के बाद। तो ताजा ताजा बनाने के लिए जिससे ये बनते हैं ना, जिससे ये बनते हैं रेड फास्फोरस आयोडीन, इनके मिक्सर को ही डाल दिया जाता है, ठीक है। तो अब क्लियर है बिल्कुल आपको चीजें, कोई डाउट नहीं है किसी भी तरह का। चलिए मैं एनसीईआरटी कुछ क्वेश्चंस करवा देता हूं आपको लास्ट में वीडियो के जाते जाते, क्योंकि भाई ऑर्गेनिक आप मेरे हिसाब से पढ़ोगे, जैसा मैं चाहूंगा आप इस तरीके से ऑर्गेनिक पढ़ने वाले हैं, तभी आपके डाउट क्लियर रहेंगे, वरना आपको दिक्कत रहेगी। आज मैं वीडियो को यहीं कंप्लीट करेंगे। ये था हमारे पास अल्कोहल से बनाने का मेथड। चलिए वाइंड अप करते हैं वीडियो को और लास्ट की दो मिनट देते हैं एक बार इस वीडियो के क्विक रिवीजन की तरफ। तो चलिए स्टूडेंट्स क्विकली रिवीजन करते हैं। तो बताइए भाई यहां पर प्रोडक्ट क्या बनेगा? सर ये तो रेड फास्फोरस और आयोडीन डाल रखा है, ये तो वही है ना, पी आई थ्री स्टेबल नहीं होता इसलिए इसको ताजा ताजा बनाना पड़ता है। तो इसका मतलब OH हटेगी आयोडीन लगेगी, इसका मतलब OH हटेगी आयोडीन लगेगी। कोई प्रॉब्लम भाई? वेरी गुड भाई, वेरी गुड, ऐसे याद होंगे भाई ऑर्गेनिक की रिएक्शन आपको। SOCl2 तो सर वही है ना, SO2 gas निकलती थी, HCl निकलता था, और ये बेस्ट मेथड हो, होता था अल्कोहल से अल्काइल हैलाइड बनाने का। तो सर OH हटा के Cl लगा दो बस, कोई प्रॉब्लम नहीं है भाई किसी को भी। CH2 यहां पर क्या लग जाएगा? Cl। एनी प्रॉब्लम नहीं सर। सर HCl और जिंक क्लोराइड तो वही था ना, ग्रूज प्रोसेस था, ग्रू याद करो, G R double O V E, Groove process था, वही था ना प्राइमरी सेकेंडरी अल्कोहल में, ठीक है सर। ये तो यहां से सर पानी निकल जाएगा बाहर और इस OH की जगह Cl लग जाएगा सर, कोई प्रॉब्लम नहीं है भाई। C H, C H three O H की जगह क्या लग जाएगा? Cl। एनी प्रॉब्लम नहीं सर, बिल्कुल भी नहीं है सर। ये तो PCl3 है सर, ये तो H हटा, OH हटा के Cl लगाता है, OH की जगह Cl लगा दो भाई, C H three C H two C L। याद कर सकते हो P प्लस में क्या बनता था? H three P O three, phosphorus acid, याद है ना, अभी अभी तो किया है सर। ये तो टर्सरी अल्कोहल है और टर्सरी अल्कोहल HCl के साथ सबसे फास्ट रिएक्ट करती है, क्योंकि इंडक्टिव इफेक्ट होता है, टर्सरी कार्बोकैटायन होता है, स्टेबल होता है, स्टेबल स्टेबल स्टेबल। तो यहां पर तो कैटलिस्ट की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, सीधा पानी बाहर जाएगा और टर्सरी अल्काइल हैलाइड आपके पास यहां पर बन जाएगा। एनी प्रॉब्लम नहीं सर, नहीं सर। सर PCl5 आ गया, OH को मारो लात, क्लोरीन को बुलाओ और OH हटाओ, क्लोरीन लगाओ, ठीक है, आ गया भाई। तो ये ट्रिक पॉइंट आ गया आपके पास, इसको अपने ब्रेन में किसी भी तरह से मग अप कर लीजिए। HCl zinc chloride Groove process, PCl3, PCl5, SOCl2, इन सब का काम OH हटाना, Cl लगाना। तो ये थी आज की वीडियो लेक्चर organic chemistry का पहला वीडियो लेक्चर, जहां पर हमने अल्कोहल से अल्काइल हैलाइड प्रिपेयर करने की कोशिश की है। आई होप आपको बहुत अच्छे से क्लियर है। नेक्स्ट वीडियो में हम हाइड्रोकार्बन से अल्काइल हैलाइड प्रिपेयर करने के मेथड्स के बारे में पढ़ेंगे। देखिए वीडियो भाई दो भी बन सकती है, तीन भी बन सकती है, तो उसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है यदि समझ में आ रहा है तो। तो आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आपको ऑर्गेनिक इंटरेस्टेड लगी है कि हाँ सर मजा आ रहा है ऑर्गेनिक पढ़ने में, तो कमेंट में जरूर लिख दें कि sir we are getting everything, हमें समझ में आ रहा है। आप कमेंट करेंगे तो हमें मोटिवेशन मिलेगा, एनकरेज होंगे तो और भी अच्छे अच्छे आपके लिए आइडियाज लेकर आएंगे organic chemistry को आपके लिए आसान बनाने के लिए हम यहाँ पर खड़े हुए हैं।
तो मैं हूं tarsemjatain और आप मेरे साथ देख रहे थे jatain classes। शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, हर chemistry की हर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन jatain classes। चलिए वाइंड अप करते हैं। तो have a nice day, thank you.